MetabolismoTV में आपका स्वागत है, जो मेटाबॉलिज्म और स्वास्थ्य के बारे में सही जानकारी का आपका स्रोत है। Glycosylated hemoglobin क्या है? मैं फ्रैंक सुआरेज हूँ, मोटापा और मेटाबॉलिज्म का विशेषज्ञ। आज मैं आपको यह समझाना चाहता हूँ कि यह परीक्षण क्या है जिसे glycosylated hemoglobin कहा जाता है। जब से diabetes की किताब प्रकाशित हुई है तब से उदाहरण के लिए मेक्सिको के बाज़ार में यह सभी पुस्तकालयों में उपलब्ध है। नई संक्षिप्त संस्करण में diabetes बिना समस्याओं की किताब। हमने एक प्रारंभिक संस्करण लॉन्च किया था जो पेशेवर संस्करण है। इसमें मधुमेह और मधुमेह से संबंधित सभी बीमारियां शामिल हैं, यानी इसमें अंगों का कटना, दृष्टि की हानि, नपुंसकता और बाकी सब कुछ शामिल है। ये केवल मधुमेह का नियंत्रण है। मतलब यह कि यह बुनियादी है, न्यूनतम जो एक व्यक्ति को बिना दवाओं के मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए चाहिए, क्योंकि व्यापार ये नहीं है कि आप ठीक हो जाएं। अगर आप ठीक हो जाते हैं तो फार्मास्यूटिकल का व्यापार गिर जाता है, क्योंकि आपके लक्षण चले जाते हैं और फिर आपको दवाओं की आवश्यकता नहीं होती। व्यापार ये है कि आप बीमार बने रहें, लक्षणों के साथ और कमज़ोर। इस पुस्तक में सभी समाधान हैं ताकि आप मधुमेह को अपने हाथों में ले सकें, अपने प्रियजन की मदद कर सकें, अंग कटने से बचा सकें, अंधे होने से बचा सकें, नपुंसक होने से बचा सकें, दिल का दौरा पड़ने से बचा सकें और अनावश्यक रूप से इंसुलिन का उपयोग करने से बचा सकें। हमारे पास हज़ारों और हज़ारों ऐसे मामलों के उदाहरण हैं जहां लोगों ने केवल इस पुस्तक की जानकारी पढ़कर और अपने डॉक्टरों की मदद से, क्योंकि मधुमेह एक चिकित्सा समस्या है, लेकिन एक डॉक्टर के लिए सबसे बुरा होता है एक अज्ञानी मरीज। यदि रोगी अज्ञानी है तो वह उम्मीद करता है कि डॉक्टर 15 मिनट की मुलाकात में उन सभी समस्याओं को हल कर देगा जो उसने कार्यालय में आने से 3 या 4 महीने पहले की हैं। तो ये अब मेक्सिको में उपलब्ध है, ये हमारे पास प्यूर्टो रिको में है और हमारे पास संयुक्त राज्य अमेरिका में भी है। यह पनामा में जारी हुआ। इसलिए पुस्तक diabetes बिना समस्याओं के अब उपलब्ध है। यदि आपके किसी प्रियजन को मधुमेह है या किसी को प्री diabetes है तो यह पुस्तक है और आप देखेंगे कि इससे समस्या बहुत जल्दी हल हो जाती है। डॉक्टर केवल आपके लैब परीक्षणों को देखकर आपको बधाई देंगे। इसके अलावा आपकी तोंद पेट भी कम हो जाएगा, क्योंकि यह आपको वजन कम करने और मधुमेह या प्री diabetes को नियंत्रित करने में मदद करता है। ठीक है, अब मैं glycosylated hemoglobin के विषय को समझाना चाहता हूं और मैंने यह विषय इसलिए लाया है क्योंकि यह इस पुस्तक में चर्चा की गई चीज़ों में से एक है और यह उन परीक्षणों में से एक है जो हर किसी को करवाना चाहिए। मैं एक पल के लिए बोर्ड पर जा रहा हूं। हम समझाना शुरू करेंगे कि हीमोग्लोबिन क्या है। रक्त की कोशिकाएं। मान लीजिए अगर एक कोशिका ऐसी है, रक्त की कोशिकाएं लाल कोशिकाएं होती हैं जो रक्त को लाल रंग देती हैं। यह ऑक्सीजन ले जाने का एक तंत्र है।
ऑक्सीजन और पोषक तत्वों को ले जाना, लेकिन मुख्य रूप से ऑक्सीजन, यानी कि ये लाल रक्त कोशिकाएं जो आपकी रक्त को लाल बनाती हैं, उसे हीमोग्लोबिन कहा जाता है। हीमोग्लोबिन एक प्रोटीन है। जब हम प्रोटीन की बात करते हैं तो हम मांस, पनीर, अंडे की तरह की चीज़ों की बात कर रहे हैं जो प्रोटीन होते हैं। वह कोशिका जिसे हीमोग्लोबिन ज्वाइटाउजेंडाइन कहा जाता है, विभिन्न चीज़ों से बनी होती है। इसमें वसा, कुछ शर्करा और कुछ प्रोटीन होते हैं जिन्हें हीमोग्लोबिन कहा जाता है, जो लाल रंग का प्रोटीन है जिससे रक्त लाल दिखता है। अब वह जो वहाँ है निर्भर करता है। जब एक व्यक्ति उदाहरण के लिए एनीमिया से पीड़ित होता है तो एनीमिया क्या है? एनीमिया हीमोग्लोबिन की बहुत कम स्थिति है। कुछ भी जो हीमोग्लोबिन को बहुत कम कर देता है वह शरीर की ऊर्जा को कम कर देगा, जीवन शक्ति को कम कर देगा और यहाँ तक कि कैंसर भी ला सकता है, अन्य बीमारियों के अलावा जो ये ला सकता है, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन जाती है जो शरीर का जीवन है। तो हीमोग्लोबिन यही है, ये वह लाल रंग का प्रोटीन है जो आपके खून को लाल बनाता है और ये वह जगह है जहां उस कोशिका में ऑक्सीजन लोड होती है जो आपके शरीर के सभी ऊतकों तक जाती है, क्योंकि आप यहां से ज्वाइटाउजेंडाइन सांस लेते हैं, लेकिन ये फेफड़ों में प्रवेश करता है, फेफड़ों में खून गुजरता है और हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से लोड हो जाता है और वह सांस जो आपने ली थी वह आपके पैर के अंगूठे की नोक तक पहुंचती है और वहां एक आदान प्रदान होता है जहां यह ऑक्सीजन देता है, कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है। यह सृष्टि का एक चमत्कार है, लेकिन हीमोग्लोबिन बहुत महत्वपूर्ण है। अब एक परीक्षण है जिसे हीमोग्लोबिन ग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड के रूप में जाना जाता है और इस परीक्षण को ऐसी परीक्षण के रूप में जाना जाता है। यह परीक्षण उन सामान्य परीक्षणों में से नहीं है जो आपका डॉक्टर आपसे करवाएगा, लेकिन यह एक ऐसा परीक्षण है जिसे मैं महत्वपूर्ण मानता हूं और आपको बताऊंगा क्यों कि हर किसी को इसे करवाना चाहिए। यह बहुत सस्ती है, लगभग सभी योजनाएं इसे कवर करती हैं। इसका उपयोग तब किया जाता है जब व्यक्ति को पूर्व मधुमेह या मधुमेह होने का संदेह होता है और दुनिया की आधे से अधिक आबादी को पूर्व मधुमेह है। आपको कैसे पता चलता है कि आपको पूर्व मधुमेह है? क्योंकि वे पेटू होते हैं। अगर वे पेटू या मोटे होते हैं तो पेट का मतलब है कि जिगर में वसा है और यह केवल इंसुलिन प्रतिरोध के कारण होता है। और यही विषय पूर्व मधुमेह है। यह इंसुलिन प्रतिरोध है, यह मधुमेह से पहले का चरण है। इसीलिए हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड एक परीक्षण है जो हर किसी को कराना चाहिए। वह परीक्षण कैसे काम करता है? वह परीक्षण एक प्रयोगशाला विश्लेषण के साथ एक परीक्षण है जो एक महत्वपूर्ण परीक्षण है। सबसे महत्वपूर्ण जो एक मधुमेही या पूर्व मधुमेही को किया जा सकता है वह हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड है। और अगर आप जानना चाहते हैं कि आपका शरीर टूटने वाला है या नहीं, आपके गुर्दे खराब होने वाले हैं या नहीं, आपकी दृष्टि खोने वाली है या नहीं, ताकि यह एक आश्चर्य न हो, तो ऐसी परीक्षण कराएं, क्योंकि यह परीक्षण आपको बताता है कि आपको कहाँ होना चाहिए। क्या हुआ वह परीक्षण इस तरह काम करता है, मैं आपको समझाता हूं।
यदि आप एक बूंद खून लेते हैं, अच्छा, यदि आपसे खून निकाला जाता है, एक बूंद खून, और उस खून की बूंद को आप माइक्रोस्कोप में रखते हैं और उसे बड़ा करते हैं, जिसे आप चार हज़ार गुना बड़ा देखते हैं, तो हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड परीक्षण के लिए वे सौ कोशिकाओं की गिनती करेंगे। अब कल्पना करें कि मैंने यहाँ सौ कोशिकाएं रखी हैं। मैं सभी को नहीं रखूंगा क्योंकि मेरे पास उन्हें सभी लिखने का समय नहीं है, सही, और जॉर्ज मुझे मार डालेगा, लेकिन कल्पना कीजिए कि मेरे पास सौ कोशिकाएं होती, सही। तो हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड परीक्षण करने का तरीका यह है कि वे सौ कोशिकाओं की गिनती करते हैं और जब वे सौ गिनते हैं तो देखते हैं कि उनमें से कितनी मृत हैं। वे कैसे जानते हैं कि वे मर चुकी हैं? क्योंकि वे कोशिका को पूरी तरह से ग्लूकोज से भरी हुई पाएंगे। रक्त की ग्लूकोज कोशिका के अंदर नहीं होनी चाहिए, लेकिन जब वह कोशिका पूरी तरह से जलमग्न और ज्वाइटाउजेंडाइन हो जाती है ग्लूकोज के साथ, उस चिपचिपी चीनी के साथ, तो वह एक मृत कोशिका होती है। तो अगर आपकी रक्त की बूंद में सौ कोशिकाओं में से अगर आप सौ कोशिकाओं की गिनती करते हैं तो सामान्य हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड स्वस्थ, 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 ठीक है, स्वस्थ, वास्तव में जैसे स्वस्थ और पाँच दो पाँच छः के बीच है। वास्तव में कुछ विशेषज्ञ कहते हैं कि यह चार आठ पाँच छः के बीच है, जैसे यह स्वस्थ है। अगर आप किसी एथलीट को लेते हैं, एक एथलीट कोई जो बहुत ज़्यादा व्यायाम करता है, जो पूरी तरह से स्वस्थ है, जो बहुत बहुत अच्छे से सब्जियां, सलाद आदि खाता है, और उसकी हीमोग्लोबिन की ग्लाइकोसिलेटेड जांच करते हैं, तो मैं गारंटी देता हूं कि आमतौर पर उसका परिणाम यहाँ आएगा। इसका क्या मतलब है कि केवल चार आठ परसेंट से पाँच छः परसेंट तक सौ में से। विज्ञान के अनुसार छः परसेंट कोशिकाएं मृत होती हैं। यह सामान्य है कि कुछ कोशिकाएं मृत होती हैं क्योंकि पूरे दिन आप थोड़ा थोड़ा मर रहे होते हैं और नई कोशिकाएं बन रही होती हैं। आपके शरीर की सभी कोशिकाएं धीरे धीरे मरती हैं और गिरती हैं, इसलिए नीचे से नई कोशिकाएं निकलती हैं और पुरानी कोशिकाएं गिर जाती हैं। क्या इसलिए हमारी त्वचा झड़ती है? क्योंकि हम इसे बदल रहे हैं। ये जीवन का हिस्सा है। जीवन का चक्र शुरू करना, बदलना और रुकना है, है ना? तो यहाँ से शुरू होता है, यहाँ बदलता है, और यहाँ हर कोशिका की औसत जीवन अवधि होती है। मुझे क्या पता, साठ दिन यह औसत है, लगभग साठ दिन, अधिकतम नब्बे दिन। हीमोग्लोबिन की कोशिकाएं नब्बे नब्बे दिन तक रहती हैं, इससे अधिक नहीं। तो जब वे आपको आपकी हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड बताते हैं, अगर आप चार आठ पाँच छः के बीच हैं तो आप शानदार हैं, आप ठीक हैं। अब अगर हम एक नेचुरल स्लिम के अंदर हैं, उन केंद्रों में से जहां हम लोगों को वजन कम करने में मदद करते हैं, हम छः को स्वीकार करते हैं। हम जानते हैं कि छः शून्य या उससे कम में एक व्यक्ति को न तो गुर्दे की समस्या होगी, न दिल की, न कुछ और। अब पारंपरिक चिकित्सा सात शून्य को स्वीकार करती है, यह गलत है। यह पहले ही साबित हो चुका है कि यदि आप एक परसेंट कम करते हैं तो केवल एक परसेंट से आपकी मृत्यु दर चालीस परसेंट कम हो जाती है। इसके प्रमाणित अध्ययन है। तो ये एक परीक्षण है जिसे मधुमेह रोगी छोटा परीक्षण, सॉपलोन परीक्षण कहते हैं, क्योंकि यह तीन महीने पीछे का परिणाम दिखाता है। कोई भी गड़बड़ी, कोई भी छोटी सी गलती जो मधुमेह रोगी ने की हो, वह ऐसी परीक्षण में सामने आ जाएगी। मतलब कि वे डॉक्टर को धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि यह सब सामने आ जाएगा। तो अपनी हीमोग्लोबिन ग्लाइकोसिलेटेड जांच करवाएं, यह बहुत सस्ती है, और देखें कि यह यहाँ है, और अगर यह 6.0 से ऊपर है तो चिंता करें। और हम आपको ये बता रहे हैं क्योंकि सच्चाई हमेशा जीतती है।